हाय एवरीवन, आज हम बनाने जा रहे हैं साबूदाना वड़ा नए तरीके से, ठीक है। ना आलू उबालना ना साबूदाना भिगोना, एकदम क्रिस्पी सा बनकर तैयार होता है। ये instant sabudana Vada, ये व्रत में भी आप खा सकते हो, ठीक है। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। ये देखिए इस तरह एकदम सॉफ्ट सॉफ्ट सा, ऊपर से कुरकुरे एकदम क्रिस्पी रहता है और ऐसे तोड़ने पर सॉफ्ट रहता है। आप कोई भी चटनी के साथ इस खा सकते हो बनाकर, जैसे आपको व्रत में जैसे खाते हैं चटनी बनाकर इसे तुरंत इसे खा सकते हो, और खाली ऐसे ही टमाटर के चटनी के साथ खा सकते हैं, ठीक है। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। तो स्टार्ट करने से पहले आप मेरे channel cookwithmrssahurecipe को लाइक कर दीजिए, सब्सक्राइब कर दीजिए। तो मैं अभी पैन बैठा दी हूँ, गैस ऑन कर दी हूँ और 1 कप साबूदाना, जो कच्चा साबूदाना ऐसे रोस्ट कर रही हूँ, मतलब थोड़ा उसको कच्चापन जाने तक उसको रोस्ट कर लूँगी, ठीक है, भून लूँगी अच्छी तरह से। पूरा सिक जाना चाहिए, कच्चापन नहीं रहना चाहिए। हर एक एक साबूदाना पूरा गर्म एकदम हो जाना चाहिए, उसका नमी चला जाना चाहिए, ताकि ठंडा होने के बाद जब हम पीसेंगे ना तो एकदम पाउडर इसका मस्त हो जाए, ठीक है। तो पूरा ऐसे मीडियम फ्लेम में, ये कलर चेंज नहीं होगा, मतलब एकदम वाइट का वाइट रहेगा। और आधा कप मैंने पीनट को भी, जो सिंगदाना है ना, उसको भी भून कर ले लिया है। आप चाहो तो छिलका भी ऐसे निकाल सकते हो, मैं ऐसे ही पीसूँगी। साबूदाना भी अभी पूरा गर्म हो गया, रोस्ट हो गया है, तो उसको मैं निकाल ली हूँ पीसने के लिए, ठंडा करके रख दी हूँ। तब तक दो मीडियम साइज़ का पोटैटो ले लेने का कच्चा, और ऐसे धोकर उसको काट देने का, फिर धो लेने का, ऐसे छोटे छोटे फाइन, मतलब कैसे भी आप काट सकते हो, ठीक है। तो ऐसे काट कर अभी धोकर मैं जार में ये भर दूँगी, मतलब पीसने के लिए, ठीक है। अगर बड़ा जार होगा तो एक बार में पिस जाता है, ठीक है। छोटा जार होगा तो आधा आधा करके पीसना, बिना पानी डाले अभी पीसेंगे। पोटैटो को पूरा धो डाले हैं, काटने के बाद फिर धोना है। अब तब तक वो बाद में बताऊंगी पीसना। अभी इसको साबूदाना का ऐसे मैं ग्राइंड करके पीस कर मतलब ले आई हूँ, एकदम फाइन पेस्ट हो गया है, फाइन पाउडर कर दी हूँ। आपको अगर दरदरा लगेगा ना तो फिर से पीस लेना, एकदम फाइन कर देना, ठीक है। तो इस तरह देखिए ये भी रवा की तरह पूरा हो गया है, साबूदाना अपना पीस कर तैयार। अब चलिए पीनट को भी दरदरा पीस लेंगे, उसको ग्राइंड कर लेते हैं। आप छिलका निकाल सकते हो और ऐसे भी मतलब छिलके के सहित भी पीस सकते हो दरदरा। देखिए ये भी अभी निकाल लेंगे ऐसे पेस्ट में, पेस्ट बोल रहे हैं जो पाउडर बनाए हैं ना साबूदाना का, तो उसी में निकाल लेंगे। तो सारा ये आधा कप सिंगदाना निकाल लेंगे पूरा। अब इसी जार में जो पोटैटो काट कर बताई थी ना, वो पोटैटो भी डाल देंगे। और उसके साथ आधा इंच अदरक, एक इंच भी डाल सकते हो, आधा इंच मैंने लिया, आधा इंच अदरक, उसको पीस पीस करके डाल देंगे। दो हरी मिर्च और यह है भुना हुआ जीरा पाउडर और काली मिर्च का पाउडर एक चम्मच, थोड़ा सा वन टीस्पून नींबू, नींबू का रस डाल देंगे। नींबू का रस नहीं होगा तो आप अमचूर पाउडर भी डाल देना। अगर फास्ट में खाते हैं तो नींबू नहीं खाना, ठीक है। जीरा पाउडर आपको जो जो नहीं चाहिए वो स्किप कर देना। और ये देखिए अभी पेस्ट पूरा मैं कर दी हूँ, फिर धनिया पत्ता भी डालकर थोड़ा दरदरा पीस लूँगी। अगर एक साथ डालती तो इसका प्यूरी बन जाता, मतलब धनिया पत्ता का भी प्यूरी एकदम बन जाता, इसलिए वो एक एक थोड़ा अक्खा रहे तो मैं बाद में फिर डाली हूँ धनिया पत्ता। अब बिना पानी डाले अब थोड़ा देखिए मैंने ये शक्कर भी थोड़ा डाला है, जैसे साबूदाना का वड़ा बनाते हैं डालते हैं ना, वैसे शक्कर भी मैंने एक चम्मच डाल दिया है, वन टीस्पून, और नमक भी उसको देखकर पूरा अपने साबूदाना का पाउडर बाकी सब देखकर डो को नमक भी डाल देंगे। और बिना पानी डाले अभी पहले सब मिक्स कर लेंगे अच्छी तरह से, बाद में पता चलेगा हमें कितना और थोड़ा पानी डालना है, ठीक है ना। तो देखिए अब मुझे और थोड़ा ऐसा लग रहा है और पानी चाहिए, तो मैं अभी जो जार में लगा हुआ था ना उसी में पानी डालकर ऐसे निकाल ली हूँ। इतना पूरा पानी लग जाएगा, मैं थोड़ा थोड़ा करके डालूंगी, एक साथ डाल देंगे तो पूरा चिकट जैसा भी हो जाएगा, इसलिए थोड़ा थोड़ा करके ऐसे आटा के तरह डो गूंथ लीजिए। फिर छोटा छोटा ऐसे नींबू साइज का निकाल कर चपटा चपटा बनाएंगे वड़ा, जैसे साबूदाना वड़ा बनाते हैं। हाथों में पानी लगा लेना अगर चिपकेगा तो, फिर उसको ऐसे प्रेस कर देना, ऐसे उंगली से बीच में से ऐसे प्रेस कर देना और साइड साइड में से फटने के तरह लगेगा तो ऐसा दबा देना और राउंड राउंड घुमा देना, आपको पता चल जाएगा, ठीक है। इस तरह फटेगा तो बड़े आराम से अच्छे से बन जाता है, ठीक है, ठीक है, बिना हाथ में लगे एकदम अच्छे से ये बन जाएगा। सब एक एक करके अभी मैं बना दूंगी, सारा ऐसे रख दूंगी, पहले रेडी कर लेंगे बनाकर, फिर उसके बाद तेल गरम करने के लिए बैठाएंगे। आप चाहो तो ऐसे कढ़ाई में भी थोड़ा सा तेल डालकर दोनों तरफ ऐसे सेक भी सकते हो, लेकिन तेल में मैं अभी फ्राई करके निकालूंगी। कितना अच्छा लगता है आपको ये वाला साबूदाना अच्छा लगेगा कि ये जो भिगो कर सोख कर बनाते हैं वो साबूदाना, कमेंट करके बताना। वो भी मैं बनाई हूँ और आप देख लेना, जाकर मेरे चैनल में विजिट करके देख लेना आपको दोनों में से कौन सा अच्छा लगा। ये क्या इंस्टेंट हो जाता है, अगर हम फास्ट में हम अगर भूल जाते हैं रात को भिगोना साबूदाना को, आलू उबालना, तो इस तरह का तुरंत करके हम खा सकते हैं बिना भिगोए हुए साबूदाना और बिना उबाला हुआ पोटैटो का इस तरह से sabudana vada बनता है। आपको कैसा लगा कमेंट करके मुझे बताना।
देखिए इस तरह मैं सारा सब बना ली हूँ। ऐसे पानी हाथ में लगा लगा कर ऐसे टिक्की जैसे टिक्की साइज़ का बना लेंगे, टिक्की के तरह। आप चाहो तो और भी पतला कर सकते हो, लेकिन ये तेल में छानेंगे तो पूरा फूल कर ऊपर आता है और मस्त हो जाता है। एकदम हाई फ्लेम में नहीं करना वरना फट जाएगा, ठीक है। एकदम मीडियम फ्लेम में इसको करते रहेंगे गोल्डन कलर का होने तक। फिर इसको तलेंगे, फिर निकाल लेंगे। सारा मैं अभी बनाकर रेडी कर चुकी हूँ, आपको इस तरह बता रही हूँ कि ऐसे बनाते हैं, ठीक है। पूरा हाथ में बिल्कुल नहीं लग रहा है, अगर लगेगा तो पानी का हाथ ऐसा हो जाना फिर दोनों हाथों में, और फिर टिक्की बना लेना। तबीयत थोड़ा ठीक नहीं है, आवाज़ बराबर आ रहा है नहीं पता नहीं चल रहा है, एक दो हफ्ते से आप थोड़ा झेल लेना। देखिए इसी तरह का पूरा मैं बना ली हूँ, सारा बनकर रेडी है। अब कढ़ाई में देखिए इतना सारा ग्यारह बारह हो गया होगा, दस बारह, ठीक है। अब सारा मैं ऑयल डाल कर पैन में गैस ऑन करके मीडियम फ्लेम में पहले ऑयल को गर्म कर लेंगे, फिर स्लो करके डालेंगे, नहीं तो पूरा डायरेक्ट ब्राउन हो जाएगा ना। तो देखिए आप थोड़ा अगर पता नहीं चलेगा ना, एक वड़ा डालकर देखना, फिर कम कम ही डालना, दो या तीन, छोटा कढ़ाई है ना, दो या तीन डालकर ही तलना तो बराबर होगा, नहीं तो स्टार्टिंग में ढेर सारा डाल देंगे तो बराबर नहीं होता है। आप वो देखकर अपने कढ़ाई में कितना रहेगा वो सब देखकर आप डालना और तलना। थोड़ा ऐसे गोल्डन कलर का होगा तो निकाल देना, ज़्यादा काला हो जाएगा तो अच्छा नहीं लगेगा। ऐसे ही इस स्टेज में निकाल लेने का, गोल्डन कलर होने, लाइट गोल्डन कलर। और आपको पता कैसे चलेगा, तो ऐसे ही लाइट गोल्डन कलर का दोनों तरफ का हो जाएगा और ऊपर ऐसे सिक कर तैरने लगेगा अपना वड़ा, तो तभी समझ आने का। देखिए ऐसे जॉइंट भी हो जाता है तो डरना नहीं, अपने आप छूट जाएगा, हो जाएगा तो। हाँ मैं बता रही हूँ, इस तरह लाइट कलर का होने तक ही ऐसे तलिए, फिर निकाल लीजिए। अंदर कच्चा नहीं रहता है, कुछ नहीं, एकदम फुला हुआ रहता है। और तो पूरा मस्त ऊपर से ऐसे थोड़ी देर बाद, दस मिनट बाद एकदम क्रंची लगेगा और एक भी तेल नहीं लगेगा आपको ऊपर, मतलब जो sabudana vada के ऊपर एक भी ऑयल मालूम नहीं पड़ेगा कि ऑयल से सेके थे, एकदम सूखा सूखा ऐसा लगता है, एकदम क्रिस्पी, ऊपर से क्रिस्पी, एकदम ऊपर से क्रिस्पी और अंदर से तोड़ने पर सॉफ्ट होता है, ठीक है। तो इस तरह instant sabudana vada बिना भिगोए आप बना सकते हो, कभी भूल जाओगे तो बाई चांस। तो ये टमाटर सॉस के साथ भी खा सकते हैं, नारियल की चटनी बनाकर भी खा सकते हैं और फुटाना जो चटनी है वो भी बनाकर खा सकते हैं। फास्ट में आप जैसे खाना चाहो उसी तरह से खा सकते हो, जैसे फास्ट में हम खाते हैं। और फास्ट में अगर नहीं खाएंगे तो कोई भी चटनी के साथ चलेगा।
ठीक है, और फास्ट में अगर खाना चाहोगे तो देखिए ये मेरा फटा हुआ था एक, तो वही तोड़कर मैं बता रही हूँ। देखिए इस तरह, ठीक है, क्योंकि अभी मुझे फ़ोटो खिंचाना था तो अभी तोड़ी नहीं, फिर बाद में तोड़कर बताऊंगी। इस तरह से बन गया है, एक भी कच्चा नहीं है। आपको लगेगा इतना मोटा मोटा है तो कच्चा होगा, नहीं, वो फूल कर ऐसा मोटा हो गया है। अब देखिए एकदम नरम नरम अंदर से मस्त टेस्ट आता है, खट्टा मीठा मस्त लगता है। ठीक है, आप इसे बनाइए और कमेंट करके बताइए। अच्छा लगेगा तो लाइक और शेयर करिए, सब्सक्राइब कर दीजिए मेरे channel cookwithmrssahurecipe को। ठीक है, और इस तरह का भी एक बार बनाने की ट्राई करिए, ये कैसा वड़ा बनता है। ठीक है, तो आप फिर बताना कि ये वड़ा अच्छा बना है कि वो वाला वड़ा अच्छा बना है, जो सूख कर हम वड़ा बनाते हैं वो बेटर है कि ये वाला। ठीक है, लाइक करिए, शेयर करिए।